Hello students, Vidya institute channel में आपका स्वागत है। मेरे चैनल पर आपको नाइन्थ से टेंथ तक एनसीईआरटी और एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के ज़्यादातर क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे। और मेरी हमेशा ये कोशिश रहती है कि जो यूनिक से क्वेश्चन है, डिफ़िकल्ट क्वेश्चन, उनकी वीडियो आपको प्रोवाइड करूं इजी वे में, बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको समझा देता हूं ज़्यादातर क्वेश्चन। तो जो क्वेश्चन मैंने डाले हुए हैं वो तो है ही, इसके अलावा आप किसी को कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो आप मेरे को कमेंट्स में क्वेश्चन लिख सकते हो, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि उसकी वीडियो बना के चैनल पे अपलोड करूँ। आज की क्लास में भी मैं आपके लिए एक बहुत ही यूनिक सा क्वेश्चन लेके आया हूँ। Class tenth SurfaceAreaAndVolume, ध्यान से समझेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। An iron sphere of radius A unit is immersed completely in water, contained in a right circular cone of semi-vertical angle 30 degree. एक बड़ा सा कोन है ये, ये ब्लू कलर में जो हमने बनाया हुआ है, इसका सेमी वर्टिकल एंगल 30 डिग्री है। सेमी वर्टिकल का मतलब होता है जो पूरा वर्टेक्स है उसका आधा। इसके अंदर एक स्फेयर को हमने इमर्स किया है जिसका रेडियस है ए यूनिट। जब इस स्फेयर को हमने यहाँ से डालना स्टार्ट किया, पानी यहाँ पे ऊपर तक भरा हुआ था। जब स्फेयर को यहाँ से नीचे लेके आ रहे थे तो पानी ड्रेन हो रहा था, पानी बाहर निकल रहा है। तो करा पानी जब तक निकलता रहा till its surface touches the sphere, जब तक ये जो वाटर का सरफेस है वो स्फेयर को टच करेगा यहाँ पे आके, तब तक ये ऐसा रहा। ठीक है, यानी अब ये वाला पोर्शन सारा हमारा खाली हो चुका है, यहाँ पे पानी है नहीं। तो हमें निकालना है कितना पानी अब बचा है। तो उसके लिए आपको ध्यान से समझना होगा कि ये वाला जो पोर्शन है ए से लेके, मैं इसको नाम दे देता हूँ ए बी सी डी, ना यहाँ पे कुछ भी लिख देते हैं, ई लिख देते हैं, चलो। तो अगर हम ए ई सी ये पूरा कोन लें, ए ई बी सी, मतलब जो भी इसको नाम दे सकते हैं, तो इस कोन में से अगर हम स्फेयर का वॉल्यूम माइनस करेंगे तो रिमेनिंग पोर्शन जो बचेगा ये हमारा रिमेनिंग वाटर होगा जो हमें निकालना है। ठीक है, तो यानी इस कोन में से, कौन से कोन में से, ए ई सी नाम दे देंगे इसको, इसमें से स्फेयर का वॉल्यूम हमें माइनस करना है। तो इस कोन ए ई सी की हमें हाइट और रेडियस चाहिए, हाइट मतलब ए बी और रेडियस मतलब बी सी। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन में सबसे पहली बात तो ये है कि जो ओ डी है और ओ बी वो दोनों ए के इक्वल हैं रेडियाई, और एंगल 30 गिवन ही है, मैं इसको यहाँ पे लिख नहीं रहा हूँ।
है ना। इसके अलावा O D perpendicular A C, इसका रीजन हमें देना चाहिए रेडियस एंड टेंजेंट। मैंने फिगर में बना दिया, लेकिन ये आपको खुद ही बनाना होता है। Radius and tangent, radius and tangent perpendicular to each other at point of contact. बस मैंने इतने लिख दिया है, इतना भी बहुत होता है। तो अब हमें क्या करना है, इन ट्रायंगल ए ओ डी, पहले हम ट्रायंगल ए ओ डी ले लेते हैं। इसमें O D upon O A perpendicular upon hypotenuse sine 30 degree. तो ओ डी ए है और ओ ए हमें पता नहीं है, साइन थर्टी वन बाई टू होता है, तो ओ ए की वैल्यू टू ए आ गई। तो आपको अब साफ दिख रहा है कि ये जो हमारा ए बी है वो कितना हो गया, ए बी कितना हो गया, ओ ए प्लस ओ बी, यानी two A plus A means three A. अब हमें बी सी निकालना है क्योंकि इस कोन का जो रेडियस है वो बी सी है। तो अब ले लेंगे in triangle A B C, triangle A B C में ये एंगल 90 है, तो perpendicular upon base, B C perpendicular है base A B, perpendicular upon base होता है टेन थर्टी। ए बी कितना आया था हमारा थ्री ए, और टेन थर्टी की वैल्यू अंडर रूट थ्री होती है, वन बाई रूट थ्री। तो बी सी कितना हो गया, three A upon root three से रूट थ्री ए कट जाएगा, क्योंकि ऊपर थ्री को हमने ये लिख दिया तो आगे हमारा अंडर रूट थ्री ए। हमारे पास अब रेडियस भी है और हाइट भी है, height A B radius B C. तो हम वॉल्यूम निकाल लेते हैं। तो इसको हम ऐसे नाम दे देते हैं, volume of cone A E C, है ना, इसको ए ई सी नाम दे दिया हमने। कोन का वॉल्यूम होता है one upon three pi R square H. तो one upon three pi R कितना है, अंडर रूट थ्री, एच कितना है? थ्री ए। तो थ्री से थ्री कट गया, तो ये क्या आ गया? थ्री पाई ए क्यूब। तो जो हमारा एक कोन है इसका वॉल्यूम कितना आ गया? Three pi a cube. Volume of sphere, जो इसके अंदर स्फेयर डाला था उसका वॉल्यूम कितना हो गया? Four upon three pi a cube. ठीक है, तो वॉल्यूम ऑफ रिमेनिंग वाटर, तो जो पानी बचा है उसका वॉल्यूम कितना हुआ? Volume of this minus volume of this, तो three pi a cube minus four upon three pi a cube. ये हमने कॉमन ले लिया पाई ए क्यूब, तो थ्री थ्री जा नाइन माइनस फोर, तो five upon three pi a cube is the answer. ठीक है स्टूडेंट्स, पूरी उम्मीद है मेरे को आपको सभी को समझ में आ गया होगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, और अगर क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया तो कमेंट ज़रूर करें, मेरे को अच्छा लगेगा। और आगे की वीडियो के लिए आप चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको अपडेट का रेगुलर पता चलता रहे। ठीक है, थैंक यू वेरी मच।